Hello everyone, welcome you all in our online learning platform Let's Study India. आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत स्पेशल होने वाला है। क्यों? क्योंकि हम सबको पता है कि M.G.K.V.P की तरफ से नोटिस आ चुकी है कि हमारा पेपर कैसे होना है। बच्चों को ये कंफ्यूजन था, लेकिन अब M.G.K.V.P ने अपना ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है कि पेपर का पैटर्न क्या होना है। तो आज के इस वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे वो यही डिस्कस करेंगे कि जो फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर वाले स्टूडेंट हैं उनका Paper Pattern क्या होगा, कैसे उनको आंसर लिखना है, और मैं ये भी बताऊंगी कि कैसे आप आंसर लिखो ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि हमारे पास महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का साइट खुला हुआ है, ये उसकी ऑफिशियल नोटिस है। तो आपको जो पेपर देना है वो ऑब्जेक्टिव नहीं देना है। अब आपको जो पेपर देना है वो सब्जेक्टिव टाइप पेपर देना है। सब्जेक्टिव बोले तो आंसर राइट थ्योरी देना है, टिक वाला नहीं करना है, थ्योरी लिखना है। और आपके पेपर में तीन सेक्शन रहेंगे, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। तीन सेक्शन। सेक्शन ए जो रहेगा वो आपका वेरी शॉर्ट टाइप होगा, जिसमें आपको जो आंसर्स हैं वो मैक्सिमम 50 वर्ड्स में आंसर देने। आपके इस फॉर्मेट पे सारी चीजें लिखी हुई हैं कि आपको कैसे आंसर्स करने हैं, कितने वर्ड्स में आंसर करने हैं। तो अब देखो, आपको सोचना है कि आपको टोटल 75 नंबर का थ्योरी देना है, 25 आपके इंटरनल पे मिल रहे हैं, आपको 75 नंबर का पेपर आपको देना है। और जब आप पेपर दोगे तो इसमें आप देखोगे कि 3 घंटे आपको मिल रहे हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी ये मेहनत करनी है कि आपको अपने टाइम को डिवाइड कर लेना है, मतलब टाइम मैनेजमेंट करना है कि अगर हमें, जैसे आप देखो क्या है कि आप ये देखो सेक्शन ए जो है, सेक्शन ए में क्या है, attempt all 5 questions, each questions carries 2 marks and answer of question should not exceed 50 words. आपको इसमें 5 क्वेश्चंस दिए हैं और वो पांचों क्वेश्चंस आपको करने हैं। क्या करने हैं? 5 क्वेश्चंस दिए हैं और पांचों क्वेश्चंस आपको करने हैं। ऐसा नहीं है कि हाँ 7 क्वेश्चन है, 10 क्वेश्चन है, उसमें से कोई भी पा-, 5 कर लीजिए, ये वाला नहीं है। 5 ही दिए हैं और पांचों के आंसर्स आपको देने हैं, सारे आंसर्स देने हैं और हर आंसर को देने के लिए मैक्सिमम वर्ड लिमिट्स भी दी हुई हैं। वर्ड लिमिट्स आपकी कितनी है? 50। 50 वर्ड्स में ही आंसर करने हैं आपको और हर क्वेश्चन के लिए आपको 2 मार्क्स मिलेंगे। तो कितने हो गए यहाँ पे? 10 मार्क्स आपके हो जाएंगे, 5 इंटू 2 10 मार्क्स हो जाएंगे। तो आपका सेक्शन ए जो है वो 10 मार्क्स का है, जिसमें आपको 5 क्वेश्चन देने हैं और सब क्वेश्चन 2-2 मार्क्स के हैं और वर्ड लिमिट आपके 50 मार्क्स, 50 वर्ड्स ही होने चाहिए। इससे ज्यादा लिखोगे आप तो कोई नहीं, आप लिख लो, बट आपका टाइम जाना है।
आपको और भी तो क्वेश्चंस करने हैं, ऐसा तो नहीं कि सिर्फ इतने ही पेपर करने, आप इससे ज्यादा भी लिखोगे लेकिन आपका टाइम जाएगा, थोड़ा अप डाउन चलेगा। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि टाइम मैनेजमेंट आप कर लो कि आपके पास तीन घंटे हैं, आपको पांच क्वेश्चंस करने हैं पचास वर्ड के, तो हम एक क्वेश्चन पे कितना कितना टाइम दें, कितना कितना टाइम हम देंगे कि आपका जो है ये सेक्शन अच्छे से कंप्लीट हो जाए, ताकि आपका टाइम ऐसा भी नहीं हो कि कहीं पे आप बहुत ज्यादा टाइम दे दो और कहीं पे आपको टाइम कम पड़ जाए। फिर उसके बाद हम बात करते हैं सेक्शन बी की। सेक्शन बी जो है वो short answer type questions. Section A जो था वो वेरी शॉर्ट था, पचास वर्ड्स के ही आंसर लिखने हैं, लेकिन सेक्शन बी जो है ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस है। इसमें क्या है, पच्चीस मार्क्स का है। ये कितने मार्क्स का है, पच्चीस मार्क्स का है। मतलब इसमें भी आपको पांच क्वेश्चंस करने हैं और पांचों क्वेश्चन पांच पांच नंबर के हैं। क्या है, अटेम्प्ट एनी फाइव। इसके पहले वाले में क्या था, अटेम्प्ट ऑल फाइव, पांच ही क्वेश्चन थे, पांचों करने थे। लेकिन इसमें क्या है, कितने क्वेश्चन हैं आपके पास, आठ क्वेश्चंस हैं, जिसमें से सिर्फ कोई पांच ही क्वेश्चन करने हैं जो आपको आ रहा है, जो, जो आपको लग रहा है, या अगर आपको आठों आ रहा है तो आपको ये लग रहा होगा ना कि ये क्वेश्चन मुझे ज्यादा अच्छे से आता है। सबका अपना एक कंफर्ट जोन होता है, ठीक है। तो हमें लगता है ना कि यार हमें ये चीज ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है, ये हमें ज्यादा अच्छे से आता है, तो जो आपको ज्यादा अच्छे से आया आप वही लिखो। कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको यही करना है या यही करना है, क्योंकि आपके पास आठ क्वेश्चन के ऑप्शन है, आप इसमें से कोई भी पांच कर सकते हो। और इसकी वर्ड लिमिट क्या है, हंड्रेड वर्ड्स, ठीक है। हंड्रेड वर्ड्स में आपको आंसर करने हैं। आठ क्वेश्चंस आपको दिए रहेंगे, उसमें से कोई भी पांच जो आप अपने पसंद के चूज कर लो, करके कर लो। और हर क्वेश्चन पे पांच नंबर रहेंगे, तो आप पांच क्वेश्चन कर रहे हो तो पच्चीस नंबर आपको यहां से मिलने। तो पच्चीस नंबर का सेक्शन बी, दस नंबर का सेक्शन ए था, तो पच्चीस दस पैंतीस। उसके बाद आते हैं सेक्शन सी पे। सेक्शन सी जो है इसमें ये टोटल आपका चालीस मार्क्स का रहेगा। इसमें दस दस नंबर के चार क्वेश्चंस आपको करने हैं। क्या है, attempt any four out of total eight. इसमें आठ क्वेश्चंस हैं, आपको कोई भी चार करना है। आठ टोटल दिए रहेंगे, कोई भी चार आप अपनी मर्जी से कर सकते हो। ईच क्वेश्चन कैरीज टेन मार्क्स, हर क्वेश्चन पे दस नंबर मिलेगा। Answer of each question, sorry, answer of each question should not exceed four hundred words, और इसमें जो वर्ड लिमिट है वो फोर हंड्रेड वर्ड्स लिमिट है, ठीक। अब आप सोचो कि आपको पचास वर्ड्स लिखने हैं, that means कि आधा पेज आप लिख सकते हो। सौ वर्ड्स लिखने हैं तो आप एक पेज भर दो। चार सौ वर्ड्स लिखने हैं तो आप साढ़े तीन पेज मान के चलो, साढ़े तीन पेज तो लिखना ही लिखना है, उससे ज्यादा अगर चार हो जाता है तो it's okay, कोई डाउट नहीं है। साढ़े तीन से चार पेज आप इसमें लिखोगे। तो इस हिसाब से आप देख लो कि आपका टाइम मैनेजमेंट क्या होना चाहिए। जैसे आप देखो तीस, आपके पास तीन घंटे हैं तो बोले तो साठ मिनट, साठ मिनट, साठ मिनट, मतलब एक सौ अस्सी मिनट है। तीन घंटे में चार क्वेश्चंस ये करने हैं, तो आप ऐसे कर लो कि चार क्वेश्चंस के लिए इनको आप दे दो आधे आधे घंटे, आधे आधे घंटे देते हो तो दो घंटे इसमें निकल जाते हैं। अब आपके पास बच रहा है एक घंटा जिसमें आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी करना है। तो सेक्शन ए के लिए आपको पांच क्वेश्चंस करने हैं, तो हर क्वेश्चंस को पांच पांच मिनट दे दो, पच्चीस मिनट, या आप आधे घंटे मत दो। इसमें क्या करो, आप बीस बीस मिनट रखो एक एक क्वेश्चंस के लिए, बीस बीस मिनट रख दो लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए, और आप उसके बाद पांच पांच मिनट रख दो वेरी शॉर्ट के लिए, और दस दस मिनट रख दो शॉर्ट के लिए। ऐसे ही कुछ भी जो भी आपको सुटेबल लगे, आपकी लिखने की स्पीड क्या है क्या है, ये सारी चीज़ें तो आप हमसे अच्छे से जानेंगे। तो इस तरीके से अपने एक टाइम मैनेजमेंट कर लीजिए। ये आपका Paper Pattern है, ऐसे ही आपका पेपर आना है। 75 मार्क्स के पेपर आने हैं, 25 मार्क्स जो है वो आपको इंटरनल से मिलेंगे। अब बात आती है मैम पेपर राइटिंग की, कैसे पेपर राइटिंग लिखें।